हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बैल आइकन पर क्लिक कीजिए नए नए वीडियोज देखने के लिए नमश्कार दोस्तो यूर हेल्थ डॉक्टर में आपका फिर एक बार स्वाकत है दोस्तो यदि मूँ में पढ़ते हो चाले तो आप इन आसान से उपायों को आजमाए यह उपाय बीलगों राम बांड के खान परते हैं अक्सर आपने लोगों को मूँ के चाले की वज़े से दर्द में करहते जरूर देखा होगा मुह में च्छाले कई कारणों से होते हैं जैसे शरीर में पॉष्टिक तक ही कमी खराब जीवन से लिए फिर खान पाने कड़ बड़ी जिसकी वज़े से वैक्ती काफी परिशान रहता है दिखने में छोटे से ये च्छाले आपका खाना पीना तक मुश्किल कर देते हैं ऐसे में च्छालों के इस दर्द में जट से रहत पाने के लिए आपको कुछ उपाय अपनाने चाहिए आईए जानते हैं पहला है तुलसी तुलसी में स्वास्त वर्दक और दर्द निवारग गुन होते हैं दिन में दो बार पांच पुलसी के पत्तों को खाने से दर्द से रहत तो मिलती है ये साथ ही धीरे धीरे च्छाले में ठीक होने लगते हैं अगला है खस-कस कभी-कभी खान-पान में गड़बडी के कारण मुँ में च्छाले पड़ जाते हैं खस-कस खाने में पेट को ठंड़ मिलती है अगला है नारिएल नारिएल का तेल और पानी मुह के छालो के लिए सबसे लाब धायग होता है नारिएल का पानी पीने से शरी ठंड़ा होता हता and और ताजा नारियल को घिस कर मूह के चाले के ऊपर लगाने से दर्द में रहात दोती है। अगली चीज है मुलेठी मुलेठी का एंटी-इंफ्लेमेंट्री गुन मुझे चालों की वज़े से होने वाले दर्द से रहात देता है। जरुरत के नुसार मुलेठी को पीछ ले और उसमें शहत मिलाकर छाले को उपल लगाएं कुछ देर में ही दर्द से आराम मिले अगला है हल्दी हल्दी के पाउडर में कुछ भून पानी डालकर पेश्ट बना ले और उसे अपने छालो पल लगाएं हल्दी का एंटी सेप्टिक और एंटी इंफ्लेमेंटर गूर्ट हालो को ना सिर्फ ठीक करता है पलकि दुबारा होने से भी रोगता है तो दोस्तों यदि आप भी मुझे चाले से परिशान है तो आप हमारे बता हुए इन घरे लिए उसको अपना सकते हैं हमें उम्मीद है कि आज की जानकारी आपको काफी पसंद आई होगी यदि आज की जानकारी आपको पसंद आया तो आप इसको अधेक सदिक लाइक और शेयर करना ना भूलें और इसी तरह के वीडियोज देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें धन्यबाद